Hello dear learners, welcome to my channel, study from home with rishna maim. Last video में मैंने आपको बताया था कि कैसे हम rational number का multiplication और division करते हैं. आज हम लोग पढ़ेंगे कि कैसे insert कर सकते हम rational numbers between two given rational numbers. यानि अगर हम आए पास दो rational numbers given हो और उनकी बीच हमें और rational numbers insert करने हैं और rational number find करने हैं उन्हीं दो rational number के बीच के तो उन्हें हम कैसे find करेंगे? आज हम लोग ये वीडियो में देखेंगे ठीक है? और इसको find करने के आपके पास तीन तरीके हैं. तीन method हैं जिसके तुरू आप इसको find कर सकते हैं. मैं आज आपको तीनो method बताऊंगी, step by step बताऊंगी और बहुत ही easy way में बताऊंगी ताकि आप लोग बहुत ही असानी से तीनो method को अच्छे से समझ सकें और उसे apply कर सकें. ठीक है? आप जिस भी method का use करके उसे निकालेंगे वो सही होगा ठीक है ना? लेकिन अगर आपको त तीनो method बताऊंगी, तो बहुत ही अच्छी वात है. ठीक है? तो आज हम लोग पढ़ेंगे inserting rational numbers between two given rational numbers. Dear learners, अगर आपने अभी तक मेरा वीडियो लाइक नहीं किया है, तो पहले आप लोग इसे लाइक कर दीजे, मेरे चैनल को subscribe कर दीजे और subscribe के बगल में ही आपके पास एक bell icon आएगा, उसे भी press कर दीजे ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियो उसके notification मिलती रहे. आप इस वी तो आप like, share and comment चरूर करें. चली स्टार्ट करते हैं हम अपना टॉपिक, inserting rational numbers between two given rational numbers. ओके, फर्स्ट मेथड क्या है हमारा हम देखती हैं, फर्स्ट मेथड, if A and B are two rational numbers, then A plus B by two is also a rational number and its value lies between A and B. कहने का मतलब है, अगर हमारे पास A and B कोई भी two rational numbers हैं, तो अगर हम उन दोनों को add करके उसका half कर दें, यानि A और B को add करके उसका क्या कर दें, half कर दें, by two कर दें, तो जो हमें result मिलेगा, वो भी क्या होगा है? rational number होगा, और जो भी value आएगी, वो उन दोनों के क्या होगी? उन दोनों rational number के बीच में ही lie करेगी, है न? जैसे अगर मैं आप से कहूँ 6 plus 4, 6 plus 4 दो rational number है, है न? rational number है, न? 6 and 4 हाँ है, तो 6 and 4 दो rational number है, मैंने आप से कहा, इसके बीच के rational number बताएए, तो आप क्या करेंगे? 6 plus 4 कर लेंगे, और उसका half कर देंगे, तो 6 plus 4, 10, और 10 का half 6 और 10 के बीच में लाए करता है, 6 and 10 के बीच में लाए करता है, 6 and 4 के सुरी बीच में लाए करता है, यानि जब हम लोग देखतے हैं, 6 plus 4 हम लोग करते हैं, 6 plus 4 by 2 करेंगे, तो हमारा answer आएगा 5, और ये 5 जो है वो एक rational number है, और ये 4 और 6 के बीच में ही लाए करता है, है न? तो यानि हमने first method समझ लिया कि क्या होता है अगर A और B कोई भी दो rational number है तो उन दोनों को sum करके हम उसका by 2 अगर कर दें तो हमें उसके बीच का एक rational number मिल जाएगा है ना? तो इस तरह से चलिए question की थूँ समझते हैं insert two rational numbers between 7 and 8 7 and 8 के बीच के आपको 2 rational number क्या करने है insert करने है ठीक है तो चलिए solution करते हैं इसको कैसे करेंगे मैंने अभी आपको बताए इसके बीच अगर हमें 7 और 8 के बीच अगर एक rational number चाहिए वैसे तो हमें यहाँ 2 rational number चाहिए लेकिन पहले हम 1 निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे 7 प्लस 8 कर लेंगे और उसका half कर लेंगे ठीक है ना पहला number हमाई पास क्या है 7 कॉमा लगाएंगे और यहाँ पर last वाला number 8 है और इन दोनों के बीच का हमें number चाहिए ना तो बीच का चाहिए तो 7 और 8 को add करके by 2 कर लेंगे ठीक है तो यह 7 पहला number हमाई पास है ही 7 प्लस 8 कीजिए 7 और 8 कितना होता है 15 बाइ 2 कितना होता है 15 बाइ 2 और यह कॉमा 8 और यह 15 बाइ 2 हमारा होता कितना है 15 बाइ 2 अगर हम 2 से इसको divide करेंगे तो 27 is 14 और 0.525 जट है 7.5 और 8 है ना तो हमें 3 रंबर मिल गए ना एक 7 एक 7.5 और 8 मिल गया इसी तरह से हमसे कहा है दो rational number निकालना है अब हम इन दोनों के बीच कभी इसकी तरह कर सकते हैं अभी जैसे हमें और दो rational number और एक rational number निकालना है तो इनको इनको add करके इनका half कर दें अगर मानिए यहाँ दो कीज़ेगा तीन rational number निकालने होते तो इसको add करके इसका half कर देते और third तो हमाँ पास है ही 7.5 और fourth rational number 8 हमाँ पास है ठीक है यह हो गया 7 7 और 7.5 add करेंगे है ना और upon 2 करेंगे तो कितना आ जाएगा हमाँ पास 14.5 upon 2,7.5 और 8 यह rational numbers है जब हम इसे 14.5 को 2 से divide करेंगे तो हमारा answer आएगा 7.75 आएगा है ना क्या आएगा 7.75 आएगा और यह हमाँ पास 7.5 पहले से था और यह हमाँ पास 8 हो गया ठीक है अब देखिए हमने चार rational number क्या इसके 7 और 8 के बीच के 2 rational number हमने क्या कर लिए find कर लिए आप ही पताएए 7 और 8 के बीच में ही 7.75 लाई करता है ना और 7.5 भी लाई करता है तो हमने 2 rational number find कर लिए अगर हमसे 3 rational number find करने को कहता है तो हम क्या करते हैं फिर next में इनको इनको add करके by 2 कर देते ठीक है अगर 5 rational number find करने के लिए कहता है तो किसी बीच के ही किसी भी 2 को लेकर add करके उसको by 2 कर देते यानि उसका half कर देते तो इस तरह से हम जितने भी rational number हमसे कहा जाएंगे हम लोग ऐसे find कर लेंगे ठीक है ना तो हमने यहां पर 2 rational number find कर लिए जो कि हमको कहा गया था question में तो यानि कि हमारा क्या हुआ yoda रैशनल नंबर क्या हो गए हमारे रैशनल नंबर हमने कौन-कौन से फाइंड कर लिए 7.75 और 7.5 ओके यह पहला मेथड था जो कि बहुत इजी है कोई भी दो रैशनल नंबर आपको दिये हो तो उन दोनों को आप एड कर लीजे और उसका by 2 कर लीजे तो आपको क्या मिल जाएगा उनके बीच के रैशनल नंबर मिलते जाएंगे ठीक है ना? ओके students अब हम लोग अपना second method देखते हैं second method देखिए पहला method आपको अच्छे से समझ में आ गया second method देखते हैं for any two rational number a upon b and c upon d a plus c a upon b plus d is also our rational number with its value lying between a upon b and c upon d यानि कि second method हमारा क्या कहता है second method कहता है कि अगर a upon b और c upon d हमारे दो rational number है ठीक है? तो फिर a plus c यानि numerator का अगर हम add करें a plus c numerator को add करें और denominator को add कर दें b plus d तो यहाँ देखिए a plus c upon b plus d अगर हम लोग करें तो जो answer आएगा वो भी क्या होगा? rational number होगा और वो भी किसके बीच लाए करेंगा? a upon b and c upon d यानि जो हमने दो rational number लिए हैं उनके बीच में ही लाए करेंगा ठीक है? पहला method तो हम लोग ने समझा था अगर कि यह और यह rational number है तो इन दोनों को add करते हैं एक rational number ही आएगा और वो rational number a upon b और c upon d के बीच का ही होगा ठीक है न? तो अगर इस तरह से हम से कहा जाता है तो हम इस method को use करके भी उनके बीच के rational numbers find कर सकते हैं चलिए एक question देखते हैं देखे जैसे find three rational numbers between three by five and four by seven आपको दो rational number दिये हुए हैं three by five and four by seven आपको इनके बीच के three rational number find करने हैं कितने rational number? three rational number तो चलिए अभी जैसा मैंने आपको बताया solution करते हैं कैसा बताया? दोनों के numerator को add कर लेंगे देखे पहला rational number तो यह ही हो गया three upon five ठीक है? और यह हमारा four upon seven है हमें इन दोनों के बीच का rational number चलिए यहां पर है तो बीच का चलिए तो मैंने भी बताया numerator को add कर लें यानि three upon four upon denominator को add कर लें यानि five plus seven कर लें तो यह इनके बीच का हो जाएगा ठीक है? तो यह हो जाएगा three by five, three plus four कितना होगा? seven and five plus seven is twelve it is four upon seven we find the middle term यानि कि हमने इनके बीच का एक क्या find कर लिया? rational number find कर लिया, ठीक है? यह इनके बीच ही lie करेगा अगर हमें यहां पर three चाहिए यह तो हमने भी सिफ पहला ही find किया है अभी हमें कितना चाहिए? दो और rational number बीच के चाहिए तो उसके लिए क्या करेंगे? इस बार इन दोनों को add करेंगे ठीक है? इस बार इन दोनों को add करके बीच में रखेंगे और इन दोनों को भी add कर देंगे, ठीक है? चलिए देखते हैं कैसे? पहला तो यह ऐसे ही है, three upon five हमारा अभी जब दूसरा हमें निकालना है तो हम क्या करें? इनके इनके numerator को add कर दें यानि कि three plus seven और यहाँ पर three plus twelve को add कर दें sorry, five plus twelve को तो यहाँ five plus twelve ठीक है? अब हमें यहाँ इनके बीच का एक और चाहिए तो हम इन दोनों को ले लेते हैं तो यह four upon seven हो गया हमें इन दोनों के यानि three upon five और four upon seven के बीच के रैशनल नमबर चाहिए थे ठीक है? तो चलिए निकालते हैं यह हुआ हमारा three by five यह हमारा क्या हुआ? three plus seven is ten by seventeen and it is seven plus four seven plus four is eleven and twelve plus seven is nineteen here is four by seven ओके? यह तो हमने देखे इन दो जो हमारा कोशन था three by four और four by seven के बीच के हमने दो अभी term निकाले हैं दो middle term निकाले हैं लेकिन हमें find कितने करने हैं? three find करने हैं तो third one तो यह हमारा three तो हम लोग ने इनके और इनके बीच के दो term find कर लिए हैं middle term दो rational number find कर लिए हैं अभी हमें लेकिन three rational number find करने हैं तो इस बार हम लोग इनके इनके बीच का sum करेंगे ठीक है ना? तो चलिए three by five तो पहले से ही था ten upon seventeen हमने find किया था इन दोनों के बीच का एक और निकाल लेते हैं यानि कि इनके numerator को denominator को add कर लिया ten plus eleven upon seventeen plus nineteen और ये four by seven ठीक है? और ये eleven by nineteen भी तो था तो यहाँ पर आप लिख लेंगे कॉम में लगा के eleven upon nineteen भी था हमारे पास ठीक है? अब यहाँ पर देखें कितना हो जाएगा ये हो जाएगा three upon five it is ten upon seventeen eleven plus ten is twenty one upon seventeen plus nineteen अगर आप add करेंगे तो nine or seven six carry one two or two sorry one one two or eight three thirty six and it is eleven upon nineteen and four by seven अब देखें जो हमारा question हम से यहाँ पर पूछा था कि three by five और four by seven के बीच के three rational number फाइंड करने थे तो हमने फाइंड कर लिए है पहला है ten upon seventeen second one is twenty one upon thirty six and third one is eleven upon nineteen so required rational numbers हमाई पास क्या हो गए जो हमाई required थे तो required rational number is ten by seventeen twenty one by thirty six and eleven by nineteen ओके कितना असान था ना आपको दोनों method अच्छे से समझ में आ गए okay okay students तो अब हम लोग अपना देखते हैं third method ठीक है previous two method जो भी मैंने आपको बता है वो समझ में आ गए पहला method दूसरा method अब हम आते हैं इस्ते method पर आप तीनों में से कोई भी method यूज कर सकते हैं थीक है middle rational number को find करने के लिए कि नहीं भी दो rational number के बीच के rational number को find करने के लिए कोई भी method जो आपको सबसे इजी लगता है जो आपको easy पड़ता है convenience पड़ता है उसे आप यूज कर सकते हैं third method देखते हैं अब हम लोग ठीक है देखिए क्या है third method मान लीजे question है find five rational numbers between three by four and seven by eight ठीक है five rational number हमें find करने है three by four और seven by eight के बीच के तो फिर इसे हम कैसे करेंगे solution देखते हैं सबसे पहले हम क्या करते हैं कि दोनों के denominator same कर लेते हैं जो भी हमाय पास राश्टर number दिये हैं हम इनके denominator को क्या करते हैं same कर लेते हैं और आपको पता है कि denominator same करने के लिए हमें क्या लेना होता है lcum लेना होता है तो हम लोग चलिए इनका lcum लेते हैं तो lcum क्या हो जाएगा lcum of four and eight four और eight का lcum हमारा eight ही आएगा है ना four और eight का lcum हमारा क्या आएगा eight ही आएगा तो दोनों के denominator पहले हमें same करने होंगे तो हम यहां लिखेंगे three by four four का हमें denominator कितना लाना है eight लाना है तो आप बताइए कि हम four को किस से multiply करें कि हमारा denominator eight हो जाए यानि four two is a eight यानि हमें two by two से multiply करना पड़ेगा किस से करना पड़ेगा two by two से तो three two is a six four two is a eight students अगर आपको यह multiply अभी तक rational number का करना नहीं आता है तो उपर मेरे icon पर देखिए वहाँ पर i लिक कर आ रहा है वहाँ पर आपको जो वीडियो मिल लई उस पर आप अगर क्लिक करेंगे तो आपको मेरे multiplication और division वाली वीडियो की link मिल जाएगी वहाँ से आप जाके division of rational number देख सकते हैं ठीक है अभी यहाँ आगे देखते हैं फिर यहाँ seven upon eight है तो seven upon eight में तो lcm eight लेना है तो यहाँ भी eight है यहाँ भी eight है तो one by one से multiply कर दें यह ना भी multiply करें तो हमारा यह तो same ही है तो six upon eight यह seven upon eight सबसे पहला काम हमारा क्या है दोनों के denominator को same करना तो हमने दोनों ही denominator को क्या कर लिया? Same कर लिया, ठीक है अभी हमें कितने rational number find करने है 5 rational number find करने है इन दोनों के बीच के किसके किसके बीच के 6 upon 8 और 7 upon 8 के बीच के 5 rational number find करने है तो एक तरीका है अगर हमें 5 rational number find करने है तो हम 5 plus 1 कर देंगे क्या कर देंगे 5 plus 1 इने भी rational number हमें find करने होते हैं उसमें हम एक एड करके यानि उसका एक आगे लेकर हम उतने से क्या करते हैं multiply करते हैं जैसे 3 upon 4 है तो 3 upon 4 और 7 upon 8 के बीच के हमें 5 rational number चाहिए तो हम 3 upon 4 लिखेंगे और 5 rational number चाहिए तो हमें किस से multiply करना पड़ेगा 6 है 5 plus 1 6 है तो यानि हम इसको किस से multiply कर लें sorry यहाँ पर 3 upon 4 नहीं होगा 6 upon 8 होगा हम लोग ने इसको क्या बना लिया है 6 upon 8 बना लिया है तो यह 6 upon 8 होगा ठीक है तो 6 upon 8 को हमें उपर और नीची किस से multiply करना पड़ेगा 5 rational number find करने है तो हमें 6 से multiply करना पड़ेगा 6 upon 6 ठीक है तो यह कितना हो जाएगा 6 से 36 and 8 से 48 ठीक है और second वाला हमारा क्या है 7 upon 8 second वाला हमारा क्या है 7 upon 8 और इसमें भी हम किस से multiply कर लेंगे 6 by 6 से 7 सिखजा 42 and 8 सिखजा 48 अब यही नमबर हमारे जो हमारे यह नमबर 3 by 4 थे अब हमारा क्या बन गया है 36 upon 48 और यही नमबर जो हमारे पस 7 upon 8 था वो नमबर हमारे पास क्या बन गया है 42 upon 48 बन गया है अब इसके बीच के हमें 5 rational number find करने है तो यहाँ पर लिख लेंगे 5 rational number थीक है कौन कौन से हो जाएंगे 36 upon 48 तो हमारे पास पहले से ही है इसके बाद का हमारे पास कौन से हो जाएगा 37 upon 48 फिर 38 upon 48 फिर 39 upon 48 40 upon 48 41 upon 48 और यह तो हमें given ही था 42 upon 48 ठीक है तो आप देखिए यह 5 rational हमने क्या कर लिए 5 rational number इनके इनके बीच के 5 rational number हमने या क्या कर लिए है find कर लिए हैं तो आप लोग को बच्चों समझ में आया ना इसको आप यह मत कहिएगा कि मैं यहां 3 by 4 था कोशन में यहां देखें कोशन में 3 by 4 था आपने 36 upon 48 क्यों लिखा तो इसलिए लिखा क्योंकि आपको पता है कि हम यह हमारे equivalent fraction है ना equivalent fraction मैंने आपको बताया था previous वीडियो में अगर आपने नहीं देखा है तो आप मेरे link उपर आ रही होगी उस पे click कर दीजिए आपको मेरे equivalent fraction वाले वीडियो की link मिल जाए गई उसे आप देखिए यानि कि हम 3 by 4 को जितने भी multiply उसका equivalent fraction में लिख सकते हैं जैसे 6 by 6 से multiply कर सकते हैं तो भी ये और ये value सेम रहेगी अगर हम 7 by 7 से multiply करें तो भी ये value सेम रहती ठीक है ना तो ये हमने find कर लिए अगर इसी तरह से आपको इसके बीच अगर हमने यहाँ कहा 7 rational number find कीजिए तो आप यहाँ पर सबसे पहले आपका क्या होता कि denominator same करना denominator आपनी जैसे ही same किया denominator same करने के बाद आपको अगर 6 या फिर 7 rational number अगर आपको find करने हैं बीच के तो आप 8 by 8 से multiply करेंगे अगर आपको 8 rational number find करने हैं तो आप 9 by 9 से multiply करेंगे ठीक है और जैसे ही आप multiply करेंगे तो आप खुद देख लेंगे कि दोनों के बीच आपको बहुत सारे rational ठीक है students अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो उसे like कीजिए, share कीजिए, subscribe कीजिए ओके, thank you